इतिहास गवाह है कि दशकों तेलंगाना आंदोलन को 60 के दशक में शुरू हुआ, कठोरता से दबाया गया, कुचलने की कोशिश की गई और कांग्रेस ने ये सारा प्रयास अपनी राजनीतिक कुंठा के कारण किया। और भारतीय जनता पार्टी वो पहली राष्ट्रीय पार्टी थी जिसने तेलंगाना बनाने के लिए प्रस्ताव भी पास किया और तेलंगाना आंदोलन में मुख्य भूमिका अदा की। और तेलंगाना आंदोलन के दबाव में यूपीए ने तेलंगाना बनाने का फैसला किया। और अब बांट बांट कर परिवारवादी, वंशवादी, चाहे वो केसीआर हो चाहे गांधी परिवार हो, अहंकार की राजनीति तेलंगाना में कर रहे हैं। और पिछले 10 वर्षों में तीन परिवारों ने, केसीआर परिवार, एमआईएम, एआईएमएम, ओवैसी परिवार और कांग्रेस यानी गांधी नेहरू परिवार, तीनों मिलकर नूरा कुश्ती खेल रहे हैं। और जो आंदोलन की बेसिक रूह थी, आत्मा थी, नौजवानों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, तेलंगाना के विकास को नई गाथा मिलेगी, तेलंगाना तरक्की वाला बनेगा, उसके विपरीत इन तीन परिवारों ने सत्ता की लिप्सा में भ्रष्टाचार के माध्यम से तेलंगाना की संभावनाओं को, तेलंगाना के भविष्य की योजनाओं को दबाया और साधनों को लूटा। इतिहास गवाह है कि दशकों तेलंगाना आंदोलन को 60 के दशक में शुरू हुआ, कठोरता से दबाया गया, कुचलने की कोशिश की गई और कांग्रेस ने ये सारा प्रयास अपनी राजनीतिक कुंठा के कारण किया। और भारतीय जनता पार्टी वो पहली राष्ट्रीय पार्टी थी जिसने तेलंगाना बनाने के लिए प्रस्ताव भी पास किया और तेलंगाना आंदोलन में मुख्य भूमिका अदा की। और तेलंगाना आंदोलन के दबाव में यूपीए ने तेलंगाना बनाने का फैसला किया। और अब बांट बांट कर परिवारवादी, वंशवादी, चाहे वो केसीआर हो चाहे गांधी परिवार हो।
अहंकार की राजनीति तेलंगाना में कर रहे हैं। और पिछले दस वर्षों में तीन परिवारों ने, केसीआर परिवार, एमआईएम, एआईएमएम, ओवैसी परिवार और कांग्रेस यानी गांधी नेहरू परिवार, तीनों मिलकर नूरा कुश्ती खेल रहे हैं। और जो आंदोलन की बेसिक रूह थी, आत्मा थी, नौजवानों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, तेलंगाना के विकास को नई गाथा मिलेगी, तेलंगाना तरक्की वाला बनेगा, उसके विपरीत इन तीन परिवारों ने सत्ता की लिप्सा में भ्रष्टाचार के माध्यम से तेलंगाना की संभावनाओं को, तेलंगाना के भविष्य की योजनाओं को दबाया और साधनों को लूटा।